हेलो दोस्तों, संजित स्टूडियो में आपका स्वागत है और मेरे नाम है संजित सिंग आज मैं आपको बताउँगा कि एक्षों कैसे बनाते हैं एक्षों का मतलब यह होता है कि आपको कोई चीज डिजाइनिंग करने में टैम लगता है या आपको filter लगाने में time लगता है या आपको contrast, brightness या rotate system या passport size photo या कोई भी size भी photo हो आपको उसको करने में time लगता है तो इसके लिए एक action होता है कि एक button दवाते ही आपका वो काम एक second में हो जाता है जैसे कि दोस्तों मुझे rotate करने के लिए alt i e 9 दवाना पड़ता है इसका shortcut तरीका यह है f trial up दवा दो यह action मैंने कैसे बनाया यह मैं आपको वीडियो में समझाता हूँ आपको यह window में जाना है window में जाने के बाद history में जाना है create new action में जाना है click करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा इसको हम नाम दे रेंगे rotating rotating नाम देने के बाद आपको इसको एक key देना पड़ेगा जैसे की f1, f2, f4 मैं इसको f12 दूँगा 12 करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर recording start करनी है start करने के बाद दोस्तों जो मैंने आपको तरीका बताया था वीडियो में पहले alt i e 1 आपका rotate होगे दोस्तों उसके बाद हमें stop में click करना है stop में click करने के बाद दोस्तों आप f12 दबाओगे आपका photo rotate होना शुरू हो जाएगा आपको मैं इसी तरह बहुत सारे action बनाना बताऊंगा कि कैसे बनाते हैं कि filter वाला and अगर आपको contrast brightness एक second में करना है अपनी photo में वो सब action आपको मैं बनाना बताऊंगा अपनी आने अली वीडियो में तो आपको यह मैंने छोटा से एक hint दिया है कि action बनाते कैसे हैं आप घर में इसी तरीके से अपना action बना सकते हो फोर एक second से पहले उस चीज को complete कर सकते हो और अगर आपको यह वीडियो समझ लग रही है ना दोस्तों तो आप color tone करके आप उसको action में तबदिल कर सकते हो दोस्तों बट अगर आपको नहीं समझ लगता है आने अली वीडियो में मैं आपको जरूर समझाओंगा उसको कि वो color tone, correction यह सब एक second में कैसे करते हैं यह आपको मैं आने अली वीडियो में सब बताऊंगा और आपको यह मेरी वीडियो कैसी लगी कमेश एक्षिन में जरूर बताना और मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों गुड़ बाई